करवा चौथ पर सरगी दी जाती है और बायना या बोया या पोया ये सब क्या होते हैं, क्या होता है इनका मतलब, क्या-क्या चीज़ें इनमें शामिल होते हैं, ड्राई फ्रूट्स, खाना या श्रृंगार की कौन-कौन सी वस्तुएं रखी जाती हैं, आज की इस वीडियो में हम इन्हीं बातों पर चर्चा करने वाले हैं। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Super Ideas पर, जहां पर मैं आप लोगों के लिए लेकर आती हूं इस तरीके की नई-नई वीडियोस। तो करवा चौथ के बारे में अगर आपके मन में कोई भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं और करवा चौथ से रिलेटेड आपको चैनल पर ढेरों वीडियो मिल जाएंगे जिसमें कि आप अपने सभी डाउट्स को क्लियर भी कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। करवा चौथ की बात करें तो ये हर सुहागिन के लिए खास होता है ये दिन और पूरा त्योहार की तरह मनाया जाता है। साल भर बेसब्री से इंतजार करते हैं और ये इस व्रत में सरगी के बारे में आप सभी जानते होंगे, लेकिन हम आज दो चीज़ों के बारे में जानेंगे। सरगी के बारे में तो जानेंगे जानेंगे, साथ में बाया या फिर पोया किसे कहते हैं वो भी जानेंगे। तो जिन्होंने करवा चौथ का व्रत करने वाली सुहागिन, ससुराल वाले या मायके वालों को भी जानना चाहिए, क्योंकि एक चीज़ होती है जो आप ससुराल से सास आपको देती है और एक चीज़ होती है जो मायके से आपके लिए आता है। तो दोनों में क्या-क्या डिफरेंस है, चलिए जान लेते हैं आज के इस वीडियो में। बहू के लिए उपहार में जो होती है सास की तरफ से वो होती है सरगी। यह सास की ओर से बहू को मिलने वाला उपहार होता है। कई कई जगह पर यह प्रचलन है, पहले पंजाब में यह ज़्यादा था, अब आजकल बहुत सारे लोग हैं नॉर्थ इंडिया में जो इसको अपनाते हैं। अगर आप भी अपनाते हैं तो ये सरगी होती है जिसमें कि सरगी में मिली चीज़ों को व्रत शुरू करने से पहले खाया जाता है। ये आप सुबह 4 से 5 बजे यानी कि सूरज निकलने से पहले आपको ये खाना होता है सरगी करवा चौथ के दिन सुबह उठ के। इसमें आप मठरी शामिल कर सकते हैं, मेवे, फल, मिठाई, ये सब चीज़ें इसमें शामिल होती हैं। पारंपरिक तौर की बात करें तो पहले ये मिट्टी के बर्तन में दिया जाता था, लेकिन आजकल लोग स्टील की थाली वगैरह में इसे दे देते हैं। तो ये आपको मैं आगे दो तस्वीर भी इसके लिए दिखाऊंगी। तो इसमें बेसिकली इसका मतलब ये होता है कि आपकी सास इसको देती है आपको ये उपहार के तौर पर, और ऐसी चीज़ें इसमें शामिल की जाती हैं जिससे कि आपको पूरा दिन भूख प्यास ना लगे। तो आजकल तो लोग सुबह सुबह पराठे वराठे सब ऐड कर लेते हैं, तो वो अपने अकॉर्डिंग आप ऐड कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके की थाली होती है पारंपरिक अगर हम बात करें तो ये आप देख सकते हैं सिंपल सी थाली जिसमें कि सब्जी, रोटी, ड्राई फ्रूट्स, दही, इस तरीके से आप फल फ्रूट के साथ इसको यूज कर सकते हैं, या फिर या फिर बिल्कुल इस तरीके से जिसमें पूरा का पूरा आपको ड्राई फ्रूट्स ही और कुछ श्रृंगार की सामग्री आपको दिखाई दे रही है। अब बात कर लेते हैं हम बाया की। बाया क्या होता है? तो मायके से आता है बाया। ये वो सामान होता है जो करवा चौथ के मौके पर लड़की के मायके से उसके ससुराल आता है। इसमें मिठाइयाँ होती हैं, मेवे होते हैं, कपड़े होते हैं, बर्तन होते हैं, चावल होते हैं। तो यह सामान आमतौर पर करवा चौथ की कथा होने से पहले लड़की के घर पहुंचाया जाता है। तो जो ये होता है ये हर करवा चौथ पे जरूरी नहीं है।
आपके यहाँ पर जो रिवाज है आप उसके अकॉर्डिंग कर सकते हैं, लेकिन पहले करवा चौथ पर खासकर ये मनाया जाता है और पहले करवा चौथ पे जो पाया जाता है वो काफ़ी चीज़ें उसमें जाती हैं। करवा भी उसमें जैसे खांड के शक्कर के करवे कई जगह होते हैं तो इक्कीस इक्यावन इस तरीके से इक्कीस इक्यावन बर्तन और कपड़े इसी तरीके से ये दिए जाते हैं। तो मायके से आने वाला भी कुछ इस तरीके से उसमें सारा साज श्रृंगार का सामान, मिठाई, ये सब चीज़ें जो है आप दे सकते हैं। तो करवा चौथ के व्रत के मौके पर जो सामान बहू अपनी सास को दे उसे पंजाब में पोइया भी कहा जाता है। इसमें सुहाग का सामान जैसे बिंदी, चूड़ियां, सिंदूर के अलावा मठरी, मिठाइयाँ, मेवे, सूट या साड़ी शामिल करें और सामान को लड़कियां पूजा में पूजने के बाद ही सास को देती है। तो सरगी जैसा कि मैंने आपको बता दिया है, ये सरगी करवा चौथ के दिन दिया जाता है। मुख्य भोजन सास के द्वारा बहू को सूर्योदय से पहले यानी कि चार पाँच बजे बहू अपने सास अपनी बहू को सरगी देती है। सरगी के साथ ही सास अपनी बहू को भरपूर आशीर्वाद भी देती है, जिससे बहू अपना ये व्रत अच्छे से पूरा कर सके। इसके बाद उसे पूरा दिन निर्जला व्रत रखा जाता है। चंद्र उदय के बाद चंद्रमा की पूजा करने के बाद ही इसका समापन किया जाता है। तो सरगी में आप मिठाई, मठरी, फल, ड्राई फ्रूट्स, पूरी, कपड़े, गहने, सेवई, ये सब चीज़ें रखें और सभी चीज़ों को थाली में रखने का अपना अपना महत्व है। तो अगर आप जानना चाहते हैं महत्व के बारे में तो चैनल पर वीडियो अपलोडेड है, वहां से आप जाकर देख सकते हैं। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो में जिसमें मैंने आपको बताया सरगी, बाया या फिर पोया क्या होता है। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। और अगर आप लोग इस चैनल पर नहीं हैं, अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे वीडियो अपलोड होती है उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। साथ ही आप मुझे Instagram, Telegram, फेसबुक या फिर Twitter पर भी फॉलो कर सकते हैं। Instagram पे आप मुझे टैग कर सकते हैं <clears throat> Y T underscore Pooja Sharma के नाम से। तो thank you so much, bye bye, take care.